गुड आफ्टरनून सभी साथियों को। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो कि आप देख सकते हैं ये पूरा कलेक्शन टाइप का है और वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। और जितने भी साथी हमारे पीडीएफ नोट्स के लिए यहाँ पे मैं देख रहा हूँ मैसेजेस जिनके कमेंट्स पढ़ रहा हूँ, तो उसके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन वीडियो के अंत में पहले हम ये क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं तो उसके बाद उस बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो दर्शन जो है ज्ञान का विज्ञान है। पहला हमारा जो क्वेश्चन है उसमें कहा जा रहा है कि दर्शन जो है वो ज्ञान का विज्ञान है, ये किसने कहा है। दर्शन शास्त्र पे ऑलरेडी लगभग यहाँ पे हम 25 जो है के आसपास वीडियोज अपलोड कर चुके हैं, उनको आप वॉच कर सकते हैं। आने वाले समय में आपको वन लाइनर यहाँ पे देखने को मिलेंगे, क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में बहुत टाइम लग रहा है। और बात करें तो पीडीएफ बनाने में भी हिंदी टाइपिंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम आती है, मैं शुरू से ही कह रहा हूँ। इंग्लिश अगर उसकी बात की जाए तो इंग्लिश टाइपिंग में कहीं से कहीं तो कोई दिक्कत नहीं आती है, इतना समय नहीं दे पाते हम, ऑफलाइन क्लासेस में भी व्यस्त रहते हैं, मैंने पहले भी बताया था इस चीज़ को। दर्शन जो है ज्ञान का विज्ञान है। पहला जो हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन है उसमें कहा जा रहा है कि दर्शन ज्ञान का विज्ञान है, किसका स्टेटमेंट है ये आप बता सकते हैं। प्लेटो, अरस्तु, फिस्टे, काम्टे, चार ऑप्शन हमारे पास हैं। और इसका जो करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का, ये किसने कहा है, ये फिस्टे ने कहा है। ये किसका स्टेटमेंट है, दर्शन ज्ञान का विज्ञान है, ये फिस्टे ने कहा है, ठीक है। और दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़े, सेकंड नंबर का क्वेश्चन है दर्शन विज्ञानों का विज्ञान है। पहला क्वेश्चन था दर्शन ज्ञान का विज्ञान है, अब दूसरे क्वेश्चन में कहा जा रहा है जो दर्शन है वो विज्ञानों का विज्ञान है। तो Herbert Spencer, Comte, Kant, Fichte, चार ऑप्शन हमारे पास हैं। दूसरे वाले क्वेश्चन में अगर बात करें तो इसके करेक्ट आंसर की ओर हम बढ़ेंगे तो ये कहा है काम्टे ने। किसने कहा है, काम्टे ने। विज्ञानों का विज्ञान काम्टे ने कहा है, ज्ञान का विज्ञान फिस्टे ने कहा है। याद रखिएगा दर्शन को जो है ज्ञान का विज्ञान किसने कहा है, फिस्टे ने कहा है, और विज्ञानों का विज्ञान किसने कहा है, काम्टे ने। आगे बढ़ेंगे थर्ड क्वेश्चन की ओर। थर्ड नंबर का क्वेश्चन है पदार्थ का जो पदार्थ के सनातन स्वरूप का ज्ञान प्राप्त करना ही दर्शन है। पदार्थ का के जो सनातन स्वरूप है उसका ज्ञान प्राप्त करना ही दर्शन है, ये किसने कहा है, किसका स्टेटमेंट है, ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर थर्ड में। और इसके अगर करेक्ट आंसर की ओर बढ़ें तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो प्लेटो हो जाएगा। प्लेटो पर ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, वॉच कर सकते हैं आप अगर आप इंटरेस्टेड हो तो, ठीक है। प्लेलिस्ट अलग से बनी हुई है uttarakhandlt की अगर बात करें पार्ट वन से रिलेटेड और पार्ट टू से रिलेटेड यहाँ पे इंग्लिश लिटरेचर और ग्रामर से रिलेटेड वीडियोज अपलोड हम करते आ रहे हैं। अगर आप चैनल पर विजिट करेंगे तो आपको सफिशिएंट कॉन्टेंट मिल जाएगा, आपको कहीं इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी इंग्लिश लिटरेचर या ग्रामर की बात करें तो। तो चौथा क्वेश्चन है दर्शन सत्य के स्वरूप की तार्किक विवेचना है। क्वेश्चन हमारे पास है फोर्थ नंबर का, जो दर्शन है दर्शन सत्य के स्वरूप की तार्किक विवेचना है, ये स्टेटमेंट किसका है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर हमें बताना है। गांधी, टैगोर, अरविंद, राधाकृष्णन। अगर बात करें गांधी जी, टैगोर, टैगोर से रिलेटेड रविन्द्रनाथ टैगोर जी पे आधारित हमने वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, उसको वॉच कर सकते हैं। जल्द ही आपको एक वन लाइनर वीडियोज भी मिलेगी इससे रिलेटेड। अरविंद, श्री अरविंदो भी, भी हमने बना रखी है वीडियो। तो आप जो है इसका करेक्ट आंसर बताना है। दर्शन जो है सत्य के स्वरूप की तार्किक विवेचना है। सत्य का जो स्वरूप है उसकी तर्कपूर्ण विवेचना है, कहने का मतलब है तार्किक विवेचना है। ये किसने कहा है, हमें क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर बताना है। और ये कहा है राधा कृष्णन जी ने, राधा कृष्णन जी ने कहा है। ठीक है, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित कथन किन विचारकों से संबंधित है। अब एक एक करके हम इनके स्टेटमेंट को पढ़ेंगे और इनके आंसर प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। दर्शन और शिक्षा एक ही सिक्के के दो पहलुओं के समान है। हमने जब लास्ट टाइम वीडियो बनाई थी तो जो जिसमें हमने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन डिस्कस किए थे लगभग 25 के आसपास, उसमें भी हमने ये क्वेश्चन डिस्कस किया था। दर्शन और शिक्षा जो है एक ही सिक्के के दो पहलुओं के समान है, यानी कि एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, कहने का मतलब। तो अगर बात करें इस क्वेश्चन का आंसर, करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जेंटिल ने कहा है। किसने कहा है? सॉरी जेंटिल नहीं, रॉस ने कहा है। ये किसने कहा है? रॉस ने कहा है। ये ये किसने कहा है? रॉस महोदय ने कहा है। इसको हमने इससे पहले भी बताया था, रॉस ने कहा है इसको। किसको, किसने कहा है? रॉस। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? रॉस। दर्शन जो है, दर्शन और शिक्षा एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, ये रॉस महोदय ने कहा है। दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ें। दर्शन की सहायता के बिना शिक्षा पूर्ण स्पष्टता को प्राप्त नहीं कर सकती। दर्शन की सहायता के बिना जो है शिक्षा पूर्ण स्पष्टता को प्राप्त नहीं कर सकती। क्या कहा जा रहा है? दर्शन की सहायता के बिना शिक्षा जो है पूर्ण स्पष्टता को प्राप्त नहीं कर सकती, यानी कि दर्शन की सहायता बहुत ज़रूरी है अगर हम शिक्षा को पूर्ण रूप से स्पष्ट करना चाहें। तो ये स्टेटमेंट किसका है, ये पूछा जा रहा है। ये स्टेटमेंट किसका है? दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ें तो इसका आंसर हो जाएगा क्या? फिस्टे। इसका आंसर क्या हो जाएगा? फिस्टे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसका स्टेटमेंट है? फिस्टे का है। थर्ड जो क्वेश्चन है उसकी ओर बढ़ेंगे। थर्ड क्वेश्चन जो है, जो थर्ड स्टेटमेंट है किसका है? दर्शन की सहायता के अभाव में शिक्षा सही मार्ग पर नहीं चल सकती। किसने कहा कि दर्शन की सहायता के अभाव में, अगर दर्शन का अभाव हो तो शिक्षा सही मार्ग पर नहीं चल सकती? ये स्टेटमेंट किसका है? क्वेश्चन नंबर जो है यहाँ पे थर्ड हमारे पास है, इसमें हमें बताना है दर्शन की सहायता के अभाव में शिक्षा सही मार्ग पर नहीं चल सकती। ये किसने कहा है? ये कहा है जेंटिल ने। ये कहा है, ये कथन किसका है? जेंटिल का है। ये कथन किसका है? जेंटिल का है। आप ये नोट डाउन कर सकते हैं। और नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है, ये किसने कहा है? वास्तविक अगर बात की जाए जो वास्तविक शिक्षा है, वास्तविक शिक्षा का विधान सच्चा दार्शनिक ही कर सकता है। वास्तविक शिक्षा का जो विधान है वो सच्चा दार्शनिक ही कर सकता है। ये किसका स्टेटमेंट है? ये कहा है हर्बर्ट स्पेंसर ने। किसने कहा है ये? हर्बर्ट स्पेंसर ने ये कहा हुआ है। तो हमने यहाँ पे जो है कुछ जो है क्वेश्चंस डिस्कस किए जो हमारे पहले टॉपिक यानी कि शिक्षा और दर्शन शास्त्र पे आधारित थे। अब हम अगले टॉपिक की ओर बढ़ेंगे। इसी में दूसरा है हमारे पास आदर्शवाद से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन लिए गए हैं। तो अगर वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि uttarakhandlt के अगर पार्ट वन की बात करें तो यहाँ पे हमारी कोशिश जो है भरपूर कोशिश जारी है, आपको आपके जो है लक्ष्य में थोड़ा सा असिस्ट कर पाएँ, सहायता प्रोवाइड कर सके जितना पॉसिबल हो पाए। नैतिक आदर्शवाद के अनुसार अंतिम सत्य क्या है? जो नैतिक आदर्शवाद है उसके अनुसार जो है अंतिम सत्य क्या है, ये पूछा जा रहा है हमसे। तो इसके जो हमारे पास हैं चार ऑप्शन यहाँ पे हैं, हमें बताना है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। नैतिक आदर्शवाद की बात की जाए तो इसके अनुसार अंतिम सत्य क्या है, ये पूछा जा रहा है। नैतिक आदर्शवाद के अनुसार अंतिम सत्य क्या है? तो इसमें हमारे पास चार ऑप्शन हैं, जिसमें पदार्थ, पहला ऑप्शन है पदार्थ, दूसरा प्रकृति, तीसरा आत्मा और चौथा परमात्मा। तो नैतिक आदर्शवाद की अगर बात की जाए तो नैतिक आदर्शवाद किसको मानता है? आपको पता है आदर्शवाद, आइडियलिज्म जो है परमात्मा को मानता है, तो परमात्मा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तर्कना बुद्धिवाद के प्रतिपादक कौन है? तर्कना बुद्धिवाद के प्रतिपादक कौन है? तर्कना बुद्धिवाद की अगर बात की जाए तो ये किसका टॉपिक है? जैसे हमने बात की थी आदर्शवाद की हम बात कर रहे थे, आदर्शवाद और शिक्षा करके हमारे पास जो टॉपिक है उसमें ही जो है अगर बात की जाए तो कांट की एक डेफिनेशन है। कौन है? कांट करके है हमारे पास। कांट की एक डेफिनेशन है। तो कांट ने क्या कह रखा है? कांट कहते हैं, कांट के, कांट ने जो है आत्मा यानी कि माइंड के स्थान पे, आत्मा यानी कि आत्मा को ही मन से यहाँ पे वो किया जाता है, आत्मा यानी कि मन, मन यानी कि माइंड, माइंड के स्थान पे इन्होंने क्या किसको, किसको बल दिया है? माइंड के स्थान पे इन्होंने तर्कना बुद्धि, तर्कना बुद्धि यानी कि इंटेलेक्ट, इंटेलेक्चुअल जहाँ से बनता है, ठीक है, इंटेलेक्ट की ये बात करते हैं। इन्होंने किसको वहाँ पे वैल्यू दे रखी है? माइंड के स्थान पे इन्होंने इंटेलेक्ट को वस्तु के ज्ञान का आधार माना है, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? तर्कना बुद्धिवाद कहा जाता है, इंटेलेक्चुअलिज्म कहा जाता है, इस नाम से इसको जाना जाता है। तो इसके हमें करेक्ट आंसर की ओर बढ़ना है। तर्कना बुद्धिवाद के जो प्रतिपादक हैं वो कौन हैं? अभी हमने बताया कांट। कांट ने क्या माना है? मन के स्थान पे बुद्धि को, ठीक है, बुद्धि को आधार माना है ज्ञान का, कहने का मतलब, ठीक है, बुद्धि को किसका आधार माना है इन्होंने? बुद्धि को जो है ज्ञान का आधार माना है, वस्तु के ज्ञान का आधार, वस्तु के ज्ञान का आधार किसको माना है? इंटेलेक्ट को माना है, इसलिए इंटेलेक्चुअलिज्म इसको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेस्टालॉजी ने किस शिक्षण विधि का विकास किया था? जो पेस्टालॉजी थे उन्होंने कौन सी शिक्षण विधि का विकास किया था, ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर थर्ड में। पेस्टालॉजी ने कौन सी शिक्षण विधि का विकास किया था? तर्क विधि, अभ्यास विधि, अभ्यास एवं आवृत्ति विधि, खेल विधि, चार ऑप्शन है। तो ये जो पेस्टालॉजी है उन्होंने अभ्यास एवं आवृत्ति विधि का जो है विकास किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, शिक्षा अनुदेशन की प्रणाली का विकास किसने किया? शिक्षा अनुदेशन की जो शिक्षा की अनुदेशन प्रणाली का विकास किसने किया है, ये पूछा जा रहा है हमसे। शिक्षा की अनुदेशन प्रणाली का विकास जो है हर्बर्ट ने किया था। किसने किया था? हर्बर्ट ने किया था। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन आप देख सकते हैं, इनके हमें बताने हैं विचार किन व्यक्तियों के हैं। तो पहला है हमारे पास, ईश्वर जो है विचारों की सहायता से जगत का निर्माण करता है। ईश्वर किसकी सहायता से? विचारों की सहायता से जगत का निर्माण करता है। ये स्टेटमेंट किसका है? ये स्टेटमेंट किसका है? ये है प्लेटो का। किसका स्टेटमेंट है? प्लेटो का। प्लेटो कहते हैं ईश्वर जो है विचारों की सहायता से जगत का निर्माण करते हैं। आदर्शवाद पे वीडियो बनी हुई है और प्लेटो पे भी वीडियोज बना रखी है हमने, उनको आप वॉच कर सकते हैं, MCQs भी डिस्कस कर रखे हैं। दूसरे अगर इसकी बात करें दूसरे क्वेश्चन की, यह जगत अनेक जो है चिद बिंदुओं मोनाड्स से निर्मित है, चिद बिंदुओं से निर्मित है, मोनाड्स बोला गया है उसको। तो ये स्टेटमेंट किसका है? सेकंड अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो यह जगत अनेक चित बिंदुओं से निर्मित है, ये किसने कहा है ये बताना है हमें। ये कहा है लाइबेनिज करके हमारे पास हैं, क्या है? लाइबेनिज, ठीक है, लाइबेनिज करके हैं, शायद आपके लिए ये नाम नया होगा। लाइबेनिज ने ये स्टेटमेंट दिया है। ये आदर्शवाद से रिलेटेड ही हैं ये क्वेश्चन, इनको आप अलग मत समझिएगा, ठीक है। शिक्षा शरीर व आत्मा को वह पूर्णता प्रदान करती है, शिक्षा शरीर व आत्मा को वह पूर्णता प्रदान करती है जिसके वे योग्य हैं। ये स्टेटमेंट किसका है? शिक्षा शरीर व आत्मा को वह पूर्णता प्रदान करती है जिसके कि वो योग्य हैं। ये स्टेटमेंट भी किसका है? ये स्टेटमेंट भी प्लेटो का है। किसका है स्टेटमेंट? प्लेटो ने कहा है शिक्षा जो है शरीर व आत्मा को वह पूर्णता प्रदान करती है जिसके कि वो योग्य हैं। शरीर और आत्मा जिसके योग्य हैं उनको वो पूर्णता प्रदान करती है शिक्षा। ये स्टेटमेंट किसका है? प्लेटो का। अगला स्टेटमेंट आप देख सकते हैं, शिक्षा सद्गुणों को प्राप्त करने की प्रक्रिया है। शिक्षा जो है सद्गुणों को प्राप्त करने की प्रक्रिया है, ये किसने कहा है? तो ये स्टेटमेंट किसने कहा है? शिक्षा जो है सद्गुणों को प्राप्त करने की प्रक्रिया है, तो ये हर्बर्ट ने कह रखा है, हर्बर्ट ने कह रखा है, हर्बर्ट करके दिया है, ठीक है। तो हर्बर्ट ने ही इसको कहा हुआ है, ठीक है। ये स्टेटमेंट किसका है? हर्बर्ट का है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े, थेल्स के अनुसार। अब हमारे जो क्वेश्चन हैं वो किस पे बेस्ड हैं? वो यथार्थवाद पे आधारित हैं। जो हमारे क्वेश्चन हैं वो किस पे आधारित हैं? यथार्थवाद पे आधारित हैं। तो इसमें जो पहले नंबर का हमारे पास क्वेश्चन है आप देख सकते हैं। इसके बाद प्रयोजनवाद, प्रकृतिवाद, इनसे रिलेटेड जो MCQs हैं उनको भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि चैनल पे अगर नए हैं, अगर आपको लगता है कि कंटेंट आपके लायक है, आपको पसंद आए और आपको कहीं से कहीं तक आपके लक्ष्य प्राप्ति में हेल्प कर पाए, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना ना भूलिएगा। थेल्स के अनुसार जगत की उत्पत्ति किस तत्व से हुई है? अब ये जो सृष्टि की उत्पत्ति हो रखी है वो कौन से तत्व से हुई है? जैसे आपने सुना होगा पंच तत्व, पंच तत्व से जो है सृष्टि का निर्माण बताते हैं, तो वो तो ठीक है, लेकिन थेल्स जो कहते हैं, थेल्स के अनुसार किस तत्व से जो है इस जगत की उत्पत्ति हुई है? जल, अग्नि, वायु, आकाश, ये चार ऑप्शन हमारे पास हैं, तो इसमें से हमें बताना है। तो पंच तत्व में क्या क्या आ जाता है? जल, अग्नि, वायु, आकाश, पृथ्वी करके। तो इसमें से यहाँ पे चार ऑप्शन हमारे पास हैं, इनमें से हमें करेक्ट आंसर बताना है। थेल्स ने इस सृष्टि की उत्पत्ति का कारण किस तत्व को माना है? तो इन्होंने किसको माना है? जल को माना है। थेल्स ने किसको माना है? जल को माना है। हेराक्लिस, हेराक्लिटस के अनुसार जगत का मूल तत्व क्या है? हेराक्लिटस जो है हमारे पास, उनके अनुसार जगत का मूल तत्व क्या है, ये पूछा जा रहा है हमसे क्वेश्चन नंबर सेकंड में। तो हेराक्लिटस किसको मानते हैं? अग्नि को मानते हैं। थेल्स मानते हैं जल को, और हेराक्लिटस किसको मानते हैं? अग्नि को मानते हैं। इरेस्मस के अनुसार इरेस्मस किस प्रकार के यथार्थवाद के पोषक थे? जो इरेस्मस हैं वो किस प्रकार के यथार्थवाद, यथार्थवाद को कहा जाता है इंग्लिश में रियलिज्म, और रियलिज्म का मतलब है रियलिटी पे जो फोकस करता है, यानी कि जो विज्ञान पे बल देता है, जो वैज्ञानिक उस दृष्टिकोण की बात करता है, जो एज इट इज़ जो है उस यानी कि वास्तविकता को क्या करता है, रियलिटी को जो है एक्सेप्ट करता है, ठीक है। ये आदर्शवाद के अगेंस्ट है, आप मान सकते हैं, तो यथार्थवाद जो है, ठीक है। तो इसमें अगर बात करें इरेस्मस किस प्रकार के यथार्थवाद के पोषक थे, तो इसमें इस क्वेश्चन का आंसर हमें बताना है। इरेस्मस के जो है किस प्रकार के जो अगर बात करें यथार्थवाद था उसके जो है ये पोषक थे। तो ये कहते थे इंद्री, ज्ञानेंद्री यानी कि ज्ञान की इंद्रियां, सेंस ऑर्गन पे बेस्ड जो है यथार्थवाद के ये पोषक थे। सेंस ऑर्गन आपको पता है जो है ज्ञान की इंद्रियां, उनसे प्राप्त ज्ञान को ही ये क्या मानते हैं, जो है सटीक मानते हैं, एकदम एक्यूरेट मानते हैं। यथार्थवाद की अगर बात की जाए तो यथार्थवाद के अनुसार अंतिम सत्य क्या है? यथार्थवाद जो है अंतिम सत्य किसको मानता है? तो ऑप्शन हमारे पास है प्रकृति, पदार्थ, आत्मा, परमात्मा। यथार्थवाद है तो पदार्थ के रूपों की बात की जाती है इसमें। तो क्वेश्चन नंबर जो फोर्थ है इसमें क्या हो जाएगा, पदार्थ के जो है पदार्थ को जो है ये अंतिम सत्य मानता है यथार्थवाद। अग, अगला जो हमारे पास क्वेश्चन है, अब इसमें फिर से हमारे पास स्टेटमेंट हैं, तो ये किसने दिए हैं इनको हम डिस्कस कर लेते हैं और वीडियो के अंत में आप ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। यथार्थवाद का अर्थ जो है उस विश्वास या सिद्धांत से है जो संसार को वैसा ही मानता है जैसा ये हमें दिखाई देता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। यथार्थवाद का अर्थ उस विश्वास या सिद्धांत से है जो संसार को वैसा ही मानता है जैसा हमें दिखाई देता है, जैसा दिखाई दे रहा है वैसा ही ये संसार को मानता है। ये यथार्थवाद का विश्वास या सिद्धांत है। तो ये किसने कहा था, ये स्टेटमेंट किसका है? क्वेश्चन नंबर जो हमारे पास टेन का फर्स्ट है इसका हमें बताना है। ये किसने कहा है, ये स्टेटमेंट किसका है? ये स्टेटमेंट जो है हमारे अगर बात करें स्वामी रामतीर्थ जी का है। किसका है? स्वामी रामतीर्थ। तो पहले का आंसर क्या हो जाएगा, स्वामी रामतीर्थ जी का ये स्टेटमेंट है। आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जैसा हमें दिखाई देता है वैसा ही जो है इसको मानता है यथार्थवाद, इस सृष्टि को जिस रूप में हमें दिखाई देती है। दूसरे स्टेटमेंट की ओर बढ़ें तो बच्चा जन्म से कोरी स्लेट होता है। टेबुला रस की हमने बात की थी, हमने किसकी बात की थी? टेबुला रस की बात की थी, ठीक है। टेबुला रस की हमने बात की थी, तो वो टेबुला रस वही है, यानी कि कोरी स्लेट के बारे में बात की जा रही है इसमें। तो बच्चा जन्म से कोरी स्लेट है, ये किसने कहा? ये कहा है लॉक ने। किसने कहा है ये स्टेटमेंट? दूसरा स्टेटमेंट अगर बात करें तो ये किसका है? लॉक का है, ठीक है। ये किसका स्टेटमेंट है? लॉक का ये स्टेटमेंट है। थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। थर्ड नंबर का जो हमारे पास क्वेश्चन है, थर्ड नंबर का जो क्वेश्चन है उसको आप देख सकते हैं। शिक्षा सामाजिक एवं वैश्विक शक्तियों को पुनर्जीवित करने की प्रक्रिया है। शिक्षा जो है सामाजिक और वैश्विक जो शक्तियां हैं, यानी कि वैश्विक का मतलब यहाँ पे मैं भी वैयक्तिक ही होगा, तो वैयक्तिक शक्तियों को जो है पुनर्जीवित करने की एक प्रक्रिया है। तो ये किसने कहा, ठीक है, ये हमें बताना है क्वेश्चन नंबर थर्ड में। शिक्षा सामाजिक एवं वैयक्तिक शक्तियों को पुनर्जीवित करने की प्रक्रिया है। तो ये स्टेटमेंट किसका है? ये कमेनियस का है। किसका है? कमेनियस करके हैं हमारे पास, तो उनका स्टेटमेंट है कमेनियस, ठीक है। किसका स्टेटमेंट है? कमेनियस का स्टेटमेंट ये है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ें। लास्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है यहाँ पे, जो लास्ट स्टेटमेंट है, मैं पूर्ण और उदार शिक्षा, शिक्षा उसको मानता हूँ जो व्यक्ति को शांति और युद्ध के समय व्यक्तिगत एवं सार्वजनिक कार्यों को न्यायोचित ढंग से दक्षता और उदारता के साथ करना सिखाती है। किसने कहा कि मैं पूर्ण और उदार शिक्षा उस शिक्षा को मानता हूँ जो व्यक्ति को शांति और युद्ध के समय भी जो है व्यक्तिगत और सार्वजनिक कार्यों को न्यायोचित ढंग से दक्षता और उदारता के साथ करना सिखाती है, उसको मैं शिक्षा मानता हूँ। ये जॉन मिल्टन का स्टेटमेंट है। किसका स्टेटमेंट है? ये जॉन मिल्टन का है। ये जॉन मिल्टन कहीं वो वाली मिल्टन ना हो जो इंग्लिश लिटरेचर में हम पढ़ते हैं, ठीक है, जो जिन्होंने ऑन हिज ब्लाइंडनेस भी लिखा है, जो प्यूरिटन एज के जो हैं जिन्होंने पैराडाइज लॉस्ट भी लिखा है, अगर वही ये जॉन मिल्टन हैं तो ठीक है। इतना इस बारे में हमें नहीं पता है। अगर ये, अगर वो जॉन मिल्टन हैं तो आपको पता होना चाहिए फिर जॉन मिल्टन के बारे में तो आप अच्छे से जानते हैं, इंग्लिश लिटरेचर के अगर आप स्टूडेंट हैं तो। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमने यहाँ पे डिस्कस किए। कैसी लगी आपको वीडियो ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा। और रही बात जो नोट्स की, पीडीएफ नोट्स की जो बात है, जितने भी ये नोट्स हैं, चाहे ये कलेक्शन हो कुछ भी हो, ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड की जा सकती हैं, लेकिन इसके लिए एक नॉमिनल सा चार्ज रखा जाएगा जो कि नोट्स का कोई चार्ज नहीं है। नॉमिनल चार्ज जो है वो किसका है, वो चार्ज जो है वो टाइपिंग का है। टाइपिंग के लिए हमें भी जो है खुद जो है इसके लिए चार्ज देना पड़ रहा है एक्स्ट्रा। हिंदी टाइपिंग की अगर बात करें, मुझे, मैं अपनी पर्सनल अगर बात करूं तो मुझे खुद से टाइपिंग, हिंदी टाइपिंग जो है बहुत समय लगता है। तो अगर मैं टाइपिंग करने लगूँ तो मुश्किल से दस क्वेश्चन टाइप कर पाऊँगा एक दो घंटे में। तो टाइपिंग स्पीड हिंदी में बिल्कुल भी नहीं है, तो जिन, जिससे भी हम करवा रहे हैं तो उनको हमें भी देना पड़ रहा है। तो इसलिए जो नॉमिनल सा चार्ज उसका होगा वो आप अगर दे सकते हैं, देने में समर्थ हैं, तो आपको ये नोट्स प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। जितने भी यहाँ पे क्वेश्चंस होंगे सारे आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। इसके लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। अदरवाइज़ आप जो है अन्य सोर्सेज से जो है, अन्य जो कोचिंग सेंटर से हैं या जो भी यूट्यूब चैनल के ज़रिए आपको नोट्स मिल रहे हैं आप वहाँ से ले सकते हैं। ऐसा कुछ भी उसमें वो नहीं है, लेकिन जो चार्जेज हैं नॉमिनल से वो हम आपको बता रहे हैं। इसमें नंबर हमारा, नंबर हमने इससे पहले भी दिया था, इसमें बहुत से साथी कह रहे थे कि कॉल नहीं लग रही है। हाँ, इसमें मैं फिर से बोल रहा हूँ, इसमें कॉल नहीं लग पाएगी, इस नंबर पे जो है कॉल नहीं लग पाएगी, लेकिन आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। Nine five four eight seven zero eight two six five करके ये नंबर है, आप इससे जुड़ सकते हैं। या फिर आप हमारे फेसबुक पेज जो है Sai English classes करके फेसबुक पेज से जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी ये सारी वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी। Sai English classes करके फेसबुक पेज भी है, ठीक है, वहाँ से भी आप जुड़ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि नॉमिनल चार्ज में आप ये नोट्स, आपको ये पीडीएफ आप लेना चाहते हैं, अगर आपको पसंद आती हैं तो आप ले सकते हैं, अदरवाइज़ ऐसी कोई जो है यानी कि बाउंडेशन नहीं है इसमें, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो पसंद आई तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। Thank you, thank you so much.